मॉर्निंग इरेक्टाइल भी है और आपको इवनिंग इरेक्टाइल या नाइट का इरेक्टाइल भी है और आप सिर्फ जब इंटीमेसी का पॉइंट आता है फीमेल के साथ तो वहाँ पर आपको दिक्कत होती है कि वो इरेक्टाइल ही नहीं हो रहा। नमस्कार, मेरा नाम himanshu dhawan और आज इस वीडियो में बेसिकली आज कपल गोल्स की बात करेंगे, क्योंकि आज का जो इंसिडेंट है जो पेशेंट से रिलेटेड है मैं उसके बारे में बात करूंगा। पेशेंट जो थे वो बिल्कुल नॉर्मल थे, उनके साथ कोई दिक्कत नहीं थी। पहले इंसिडेंट के बारे में बात कर रहा हूँ मैं आपसे। जो पेशेंट थे वो बिल्कुल एक्यूरेट थे, ठीक थे, उनको कोई दिक्कत नहीं थी। बट ड्यूरिंग जब उनकी मैरिज हुई या उसके मैरिज होने के बाद उनको कुछ वाइफ से कोई ऐसी चीज़ें सुनने को मिल गई जिसकी वजह से उनकी अपनी फिज़िकल रिलेशनशिप में दिक्कत आ गई। उन्होंने डॉक्टरों से बहुत इलाज लिया, सारी चीज़ें ली, बट वो कभी भी उसके ऊपर अपना पार्ट नहीं रख पाए। मान लीजिए कि उन्होंने मेडिसिन्स भी खा ली, सब कुछ कर ली, बट वो अपने फिज़िकल प्लेटफॉर्म पे स्टेबल नहीं हो पाए। तो ये मेरे ख्याल से सब couples को जानने की भी रिक्वायरमेंट है कि अगर आप एक हस्बैंड वाइफ हैं और मान लीजिए कि अगर मेल ने कभी भी erectile dysfunction फेस किया हो, ठीक है, तो वहाँ पर कोई एक ऐसा पार्ट कि ऐसा मोमेंट क्रिएट हो गया हो जिसकी वजह से एम्बेरस फील किया हो मेल बॉडी ने, तो वहाँ पर दिक्कतें और बढ़ जाती है। ये इंसिडेंट उसी चीज़ का ही है कि यहाँ पर पेशेंट की वाइफ से स्टार्टिंग में सब कुछ सही था, बीच में मतलब फिजिकल कभी हुआ ही नहीं मैरिज के बाद, और एकदम से मैरिज के बाद वाइफ ने कुछ बोल दिया हस्बैंड को और उसके बाद उनकी जो लाइफ थी वो ऐसी हो गई कि without intercourse, without physical relationship के साथ। तो यहाँ पर क्या हुआ था कि बेसिकली वाइफ ने मेल को कुछ बोला, अब कुछ बोला तो उसने वो चीज़ अपने दिल और जहन में बिठा ली, उसकी वजह से उससे बाकी होने वाले फिजिकल रिलेशनशिप में बनाने में बहुत दिक्कत आई। दिक्कत क्या आई कि उस टाइम पे नॉर्मल जब आ, होता था, जब इंटीमेसी का टाइम आता था, वहाँ पर मेल बॉडी काम ही नहीं कर पाती थी, वो सोच ही नहीं पाती थी और वो इतना फ्रीली काम नहीं कर पाया, या जैसे मैं बोलूँ कि वो इंटीमेसी के बाद कुछ होता ही नहीं था। तो यहाँ पर बेसिकली दिक्कत क्या थी, दिक्कत ये थी कि उसके जहन में एक बात ठहर गई थी जो फर्स्ट टाइम उनकी लाइफ में हुआ था, उसकी वजह से उसको लगा कि मेरे से होगा ही नहीं, मेरे से पॉसिबल ही नहीं है। और अगर हम फिजिकल एग्जामिन करने गए तो फिजिकल एग्जामिन में नॉर्मल था, सुबह के टाइम इरेक्टाइल हो रहा है, रात के टाइम इरेक्टाइल हो रहा है, सारी कोई भी ऐसी मेडिसिन लेने की ज़रूरत नहीं थी, बट फिर भी जब वो वाइफ के साथ जाते थे तब उनका इरेक्टाइल होता ही नहीं था। अब यहाँ पर ऐसी कॉम्प्लेक्सिटी हो गई कि जहाँ पर आप दवाइयाँ भी खिला लो तो वाइफ के साथ इंटरकोर्स ही नहीं हो पा रहा।
तो सिंपली यहाँ पर काउंसलिंग की रिक्वायरमेंट होती है। अब काउंसलिंग कोई भी कर सकता है, आप काउंसलर के साथ भी कर सकते हो, इवन साइकाइट्रिस्ट के साथ भी कर सकते हो। बट अब मैं यहाँ पर कहता हूँ कि सबसे बेस्ट पर्सन जो है वो आपके रिलेशनशिप में ही है, वो है वाइफ। वाइफ से कभी इस बारे में डिस्कस करो, या मैंने उस पेशेंट को भी यही गाइड किया कि इस ऐसी कोई कन्वर्सेशन करो जिसमें आप दोनों इस बात को लेकर बैठो, बात करो, और जहाँ पर भी गिले शिकवे सॉल्व होते हैं वहाँ पर चीज़ें मेरे ख्याल से ज़्यादा बेटर तरीके से चालू हो जाती है। तो यहाँ पर उन्होंने कन्वर्सेशन करी अपने इस बात को लेकर, हमने बीच में थोड़ा सा सपोर्ट किया और वो चीज़ सॉल्व भी हो गई। और इतनी जल्दी, मतलब हमें भी नहीं पता था कि इतनी जल्दी वो चीज़ें नॉर्मल कैटेगरी में आ जाएंगी। विद इन टू डेज़ के अंदर उनका इरेक्टाइल प्रोसेस अच्छे से काम हुआ, उनके रिलेशनशिप अच्छे से बने, उनकी जो फिजिकल रिलेशनशिप में जो भी इतना बड़ा गैप आया था वो सारी की सारी चीज़ें सॉल्व हो गई। तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एक कन्वर्सेशन की वजह से, कन्वर्सेशन उन्होंने थोड़ी सी हमसे इनपुट लिया, थोड़ा सा वाइफ से इनपुट लिया, बट वो चीज़ सॉल्व हो गई। बट यहाँ पर बेसिकली क्या था कि सिर्फ उनकी रिक्वायरमेंट क्या थी, सिर्फ और सिर्फ एक कन्वर्सेशन थी, जो शायद उनकी वाइफ से पहले हो जाती तो शायद हमारी ज़रूरत ही ना पड़ती। तो ये कन्वर्सेशन से ही वो चीज़ें सॉर्टेड हो जाती थी। तो सिंपली यहाँ पर क्या था, मेन मोटिव आपको यही समझाने का था कि अगर आप फिजिकल रिलेशनशिप में अनसक्सेसफुल हो रहे हैं तो ज़रूरी नहीं है कि आप ईडी के पेशेंट बन गए, पहली बात। दूसरा, अगर ईडी आपको नहीं है, मान लीजिए आपको मॉर्निंग इरेक्टाइल भी है और आपको इवनिंग इरेक्टाइल या नाइट का इरेक्टाइल भी है, और आप सिर्फ जब इंटीमेसी का पॉइंट आता है फीमेल के साथ तो वहाँ पर आपको दिक्कत होती है कि वो इरेक्टाइल ही नहीं हो रहा, तो ये ईडी का पार्ट नहीं है, ये एक सिर्फ नॉर्मल कन्वर्सेशन का पार्ट है जिससे आप सॉल्व कर सकते हो जो भी आपका पार्टनर है उसके साथ बैठ के। ये एक मेन मोटिव है आपको बताने का कि डॉक्टर्स से पहले अपने आप में, अपने couples में आप कन्वर्सेशन कर सकते हैं आपस में और इस चीज़ को सॉल्व कर सकते हैं। अगर तब भी नहीं हो रहा फिर आप डॉक्टर कंसल्टेशन लो, बाहर बहुत सारे डॉक्टर्स हैं अवेलेबल हैं, आप किसी से भी कंसल्टेशन लो। अगर हमारे को भी करना है तो नीचे दिए हुए नंबर पे हमको कॉल कर सकते हो, मेरी टीम से बात कर सकते हो। इसी के साथ साथ मैं इस वीडियो को एंड करता हूँ। शायद आप लोगों को ये बात समझ में आ गई होगी कि अगर आप कोई ऐसी चीज़ फेस कर रहे हैं तो आप सबसे पहले आपस में कन्वर्सेशन कीजिए, अपने आप जो गिले शिकवे हैं वो सॉल्व कीजिए, उसके बाद आप नेक्स्ट स्टेप पे पहुंचिए। उससे पहले क्या पता आप पहले ही सॉल्व कर लो, हमारी ज़रूरत ही ना पड़े। इसी के साथ मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के लिए, तब तक के नमस्कार।